आज आलू का बहुत ही चटपटा नाश्ता बना करके तैयार किया है, जो खाने में बहुत टेस्टी लगा। देखो मैंने यहाँ पर कुछ बॉईल किए हुए आलू लिए हैं। इसकी जगह पर आप कच्चे आलू भी ले सकते हैं। और आलू को अच्छे से हम मैसर की मदद से मैश कर लेंगे। हम इनको हाथ से भी मैश कर सकते हैं। हमें इसको ऐसे मैश करना है कि इसमें गुठलियाँ नहीं रहने देनी चाहिए। देखो मैं इस तरीके से सारे आलूओं को अच्छे से मैश कर लूँगी। आज जो चटपटा नाश्ता बनेगा सभी को बहुत पसंद आएगा। देखो मैंने यहाँ पर कुछ सब्जियाँ भी कट कर ली हैं। एक शिमला मिर्च ले ली है और प्याज ले ली है, हरी मिर्च ले ली है। इसकी जगह पर आप और भी सब्जियाँ ले सकते हैं। अब कढ़ाई में डाल दूँगी मैं थोड़ा सा सरसों का ऑयल। आप किसी और ऑलिव ऑयल में भी इसको बना करके तैयार कर सकते हैं। जब ये सरसों का ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो एक चम्मच भर के मैं डाल दूँगी जीरा और साथ में डाल दूँगी सौंफ और डाल दूँगी थोड़ी सी हींग। हींग का इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और डाइजेशन के लिए भी अच्छी होती है। जब ये सारी चीज़ें मेरी अच्छे से चटक जाएंगी तो मैं इसमें डाल दूँगी जो मैंने प्याज को कट करके रखा था और प्याज को हल्का सा सॉफ्ट करूँगी। तेज़ गैस पर सिर्फ मुझे दो मिनट ही इसको प्याज को अच्छे से सॉफ्ट करना है। प्याज मेरी हल्की सी सॉफ्ट हो चुकी है। अब मैं इसमें डाल दूँगी शिमला मिर्च और हरी वाली मिर्च, दोनों को साथ में डाल करके अच्छे से पका लूँगी। इन चीज़ों को मुझे बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, हल्का सा इसमें क्रंच रहने देना है, तभी ये खाने में अच्छी लगती हैं। और थोड़ी देर में डाल दूँगी मैं इसमें जो मैंने आलूओं को मैश करके रखा था। और गैस को कर दूँगी मीडियम मीडियम गैस पर लगातार चलाते हुए अच्छे से एक स्टफिंग बना करके तैयार कर लूँगी। स्टफिंग बनाने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा, बहुत ही जल्दी बन करके तैयार हो जाएगी। अब मैं इसमें कुछ मसाले डाल दूँगी। मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है और गरम मसाला डाल दिया है। यदि आप इसमें धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डालना चाहते हैं तो उसको भी डाल सकते हैं। और डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और सारी चीज़ों को कर दूँगी अच्छे से मिक्स और गैस को कर दूँगी बिल्कुल धीमा। देखो जो मेरी चटपटी सी स्टफिंग है बन करके तैयार हो चुकी है। मैंने कोई इसमें स्पेशल मसाले नहीं डाले हैं, जो मेरे किचन में मसाले थे वही मसाले मैंने इसमें डाल दिए हैं और इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और एक थाली में मैं इनको निकाल करके ठंडा होने के लिए रख दूँगी। जब तक वो मेरी स्टफिंग ठंडी हो रही है तब तक मैंने थोड़ा सा बेसन लिया है, बेसन में नमक डाल दिया है और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका घोल बना करके तैयार कर लूँगी। जो मैं घोल बनाऊँगी ना तो ज़्यादा पतला होगा ना ही ज़्यादा गाढ़ा होगा। धीरे धीरे से पानी डालना है आपको इसमें, नहीं तो इसमें गुठलियाँ बन जाती हैं। इसलिए देखो मैंने बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा पानी डालती गई और अच्छे से चम्मच की मदद से मिक्स करती गई।
मैंने इसका घोल बना करके तैयार कर लिया है। देखो इस तरीके से इसकी कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए। और अच्छे से मैंने इसको फेंट लिया है, जिससे जो मेरा नाश्ता है एकदम बिल्कुल सॉफ्ट और फूला फूला बनेगा। देखो जब चम्मच में मैंने इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ की है तो बिल्कुल भी अच्छे से लाइन दिख रही है। इस तरीके से इसका घोल बना करके तैयार कर लेना है। और मैंने डाल दिया है बिल्कुल ज़रा सा खाने वाला सोडा। खाने वाले सोडे से जो नाश्ता है बिल्कुल एकदम सॉफ्ट बन करके तैयार होगा। मेरा घोल बन करके तैयार हो चुका है। अब बनाऊंगी मैं इसका नाश्ता। जो मेरी स्टफिंग थी वो भी अच्छे से ठंडी हो चुकी है। बिल्कुल अच्छे से इसको ठंडा कर लेना है, क्योंकि जो हमें इसका नाश्ता बनाना है हाथ से बनाना है। इस तरीके से मैं लड्डू के आकार के गोल गोल बना करके रख लूँगी। आज जो मैं नाश्ता बना रही हूँ बिल्कुल देखने में आलू बंडा की तरह लगेगा। देखो मैं इस तरीके से बना करके रख लूँगी। दोस्तों यदि आपको मेरी वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगे तो लाइक करना तो आप बिल्कुल भी ना भूलें। और कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। और जो मैंने नाश्ता बनाया था, नाश्ता को इस तरीके से बेसन में डिप करके कढ़ाई में डालती जाऊंगी और गैस को कर दूंगी मीडियम मीडियम गैस पर अच्छे से दोनों साइड पलट पलट के नाश्ता को सेंक लूँगी। और एक बार में मेरी कढ़ाई में जितना नाश्ता आ जाएगा मैं उतना ही इसमें डाल दूँगी। यकीन मानिए दोस्तों, सभी को यह नाश्ता बहुत ही पसंद आएगा। खाने में तो इतना टेस्टी लगता है। यदि जो बच्चे शिमला मिर्च नहीं खाते हैं तो आप इस तरीके से उनको नाश्ता बना करके खिलाएं, बड़े ही आराम से वो खा लेंगे। जब एक साइड से मेरा नाश्ता थोड़ा सा सिक जाएगा तो उनको धीरे से इस तरीके से पलट लूँगी। यदि आपके घर में मेहमान भी आ जाएं तो मेहमानों को भी यह आप नाश्ता खिला सकते हैं। देखो दोनों साइड मैंने पलट पलट के इसको अच्छे से सेंक लिया है। मेरा सारा नाश्ता अच्छे से बन करके तैयार हो चुका है। या फिर आप इसको चटनी के साथ खाएं या फिर किसी सॉस के साथ, खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। यदि आप चाय के साथ खाना चाहते हैं तो चाय के साथ भी खा सकते हैं। गर्मा गर्म खाएंगे तो बड़ा मज़ा आएगा। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।